Welcome to your today's chemistry class. आज की क्लास में हम लोग सल्फ़र के कंपाउंड के बारे में पढ़ेंगे, सल्फ़र के ऑक्साइड फॉर्म ऑफ कंपाउंड के बारे में पढ़ेंगे, जो है आपका sulphur dioxide, that is SO2। तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे SO2 यानी कि Sulphur Dioxide के methods of preparation, structure, properties और यूजेस के बारे में। ओके, तो सबसे पहला method of preparation of sulphur dioxide है आपका लैब मेथड और laboratory method. In laboratory SO2 is prepared by heating copper turnings with concentrated H2SO4। तो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कॉपर टर्निंग्स को मिला करके अगर हीट किया जाए तो उससे SO2 का फॉर्मेशन हो सकता है, SO2 को प्रिपेयर किया जा सकता है, ठीक है। और दूसरा एक और लैब में तरीका यूज़ किया जाता है by treating sulphite with dilute H2SO4। तो कोई भी मेटल सल्फाइड को डाइल्यूट H2SO4 के साथ रिएक्ट कराया जाए तो भी Sulphur Dioxide रिलीज होगी। इस मेथड से भी हम लोग Sulphur Dioxide को प्रिपेयर कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सोडियम सल्फाइड को डाइल्यूट H2SO4 के साथ रिएक्ट किया गया है तो सोडियम सल्फेट और वाटर का फॉर्मेशन हुआ है along with the formation of SO2, that is sulphur dioxide, ठीक है। Second method of preparation of SO2 है by burning sulphur in air और ऑक्सीजन। सल्फर को एयर या ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट करने से SO2 का फॉर्मेशन होता है। तो सल्फर आपका या तो मोनोएटॉमिक फॉर्म यानी कि S या S8 form में, किसी भी फॉर्म में आपका रिएक्शन पूछ सकता है, ठीक है। तो S में होगा तो डायरेक्ट SO2 हो जाएगा और S8 के फॉर्म में होगा तो फिर बैलेंस्ड फॉर्म में इसका रिएक्शन होगा, ठीक है। और थर्ड मेथड ऑफ Preparation है आपका बाय इंडस्ट्रियल मेथड। इंडस्ट्रीज में जो SO2 prepare किया जाता है वो एक बाई प्रोडक्ट होता है of roasting of sulphide ore such as iron pyrite. तो रोस्टिंग एक मेटलर्जिकल प्रोसेस है जिसमें ओर को हीट किया जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पर जो ओर है आपका आयरन पायराइट है, FeS2, इसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हीट किया जाता है तो आपका मेटल ऑक्साइड बनेगा और साथ में Sulphur Dioxide रिलीज होगा। इस रिएक्शन से या इस मेथड से इंडस्ट्रीज में Sulphur Dioxide को प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रक्चर ऑफ SO2। तो SO2 का ये एक स्ट्रक्चर है जिसमें सेंट्रल एटम जो है आपका सल्फर, उसका हाइब्रिडाइजेशन होता है sp2। इसमें दो बॉन्ड पेयर है और एक लोन पेयर है, तो टोटल 3 बॉन्ड्स है। तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया आपका sp2 और इस मॉलिक्यूल का शेप होता है एंगुलर या फिर इसे बेंट कह सकते हैं या वी शेप कह सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है Properties Of Sulphur Dioxide. तो स्टार्ट करते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज से। फर्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है SO2 is a colourless poisonous gas with pungent smell of sulphur. तो Sulphur Dioxide एक कलरलेस गैस है, ये पॉइजनस होता है और सल्फर जैसा स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है इसका, ठीक है। और दूसरा फिजिकल प्रॉपर्टी है Sulphur Dioxide is highly soluble in water. तो ये वाटर में आसानी से डिसॉल्व हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं chemical properties of Sulphur Dioxide पर। फर्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है आपकी acidic nature of SO2। SO2 is an acidic oxide and dissolves in water to form H2SO3, that is sulfurous acid. तो Sulphur Dioxide एक एसिडिक ऑक्साइड है, वाटर में डिसॉल्व होकर के सल्फ्यूरस एसिड का फॉर्मेशन करता है। ये बेस के साथ कंबाइन करके सॉल्ट का फॉर्मेशन भी कर सकता है, ठीक है। सेकेंड केमिकल प्रॉपर्टी है डिकम्पोजिशन। तो हाई टेम्परेचर पर यानी कि 1200 डिग्री सेल्सियस पर Sulphur Dioxide डिकम्पोज कर जाता है इनटू SO3 यानी कि सल्फर ट्राइऑक्साइड और सल्फर में, ठीक है। थर्ड केमिकल प्रॉपर्टी है ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी। तो SO2 behaves as oxidizer as well as reducer because oxidation state of sulfur in SO2 is plus 4, which is less than highest oxidation state plus 6 and higher than lowest oxidation state minus 2. तो Sulphur Dioxide में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर होता है, जो कि Group 16 का जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स उससे कम है, और जो लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस टू उससे ज़्यादा होता है। इसीलिए Sulphur Dioxide ऑक्सीडाइजर और रिड्यूसर दोनों की तरह बिहेव करता है, ठीक है। तो as an oxidiser Sulphur Dioxide compound हो या मेटल हो उन सबको ऑक्सीडाइज कर देगा। जैसे फॉर एग्जांपल H2S यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड को ऑक्सीडाइज करता है इनटू H2O water में और खुद रिड्यूस हो जाएगा इनटू सल्फर। मैग्नीशियम को ऑक्सीडाइज कर देगा मैग्नीशियम ऑक्साइड में और खुद रिड्यूस हो जाएगा मैग्नीशियम सल्फाइड में। इसी तरह से आयरन को ऑक्सीडाइज कर देगा आयरन ऑक्साइड में और खुद रिड्यूस हो जाएगा इनटू फेरस सल्फाइड। तो यहाँ पर Sulphur Dioxide रिड्यूस हो रहा है, ये हम लोगों को पता चल रहा है उसके ऑक्सीडेशन स्टेट से। सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर प्लस फोर है, यहाँ पर भी प्लस फोर है और यहाँ पर भी प्लस फोर है। लेकिन जब वो इस कंपाउंड को यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड को या इस मेटल्स को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो खुद रिड्यूस हो रहा है और इसका ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज कर रहा है from plus four to zero, from plus four to minus two and from plus four to minus two. तो Sulphur Dioxide में सल्फर खुद रिड्यूस हो रहा है और जो आपके मेटल या कंपाउंड है उसको ऑक्सीडाइज करके उनका ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा रहा है। जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है, वो चेंज नहीं हुआ है, लेकिन सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज कर गया है। मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज कर गया है फ्रॉम ज़ीरो टू प्लस टू, और आयरन का भी ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज कर गया है फ्रॉम ज़ीरो टू प्लस टू, ठीक है। नेक्स्ट है reducing nature of SO2। In presence of moisture, SO2 acts as a good reducing agent due to the evolution of nascent hydrogen. तो Sulphur Dioxide मॉइस्चर यानी कि वाटर के प्रेजेंस में सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है और साथ में नेसेंट हाइड्रोजन रिलीज करता है, और ये नेसेंट हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर द रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी या reducing behaviour of sulphur dioxide. तो Sulphur Dioxide एक अच्छा रिड्यूसर की तरह बिहेव करता है, ये एसिड हो, कंपाउंड हो, उन सबको आसानी से रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो सबसे पहला है SO2 reduces halogens to halogen acids. तो हैलोजन को रिड्यूस करके उनके रिस्पेक्टिव हैलोजन एसिड्स में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो था और ज़ीरो से ये हो गया माइनस वन, ठीक है, तो Cl reduce हो गया। नेक्स्ट है SO2 decolorizes violet या pink colour of acidified KMnO4 solution. तो पोटेशियम परमैंगनेट यानी कि KMnO4 solution को डीकलराइज कर लेता है, यानी कि पिंक से, वायलेट पिंक से इसको कलरलेस में कन्वर्ट कर देगा बाय रिड्यूसिंग। और थर्ड रिएक्शन है of reducing nature, that is SO2 turns orange K2Cr2O7 solution green. Orange colour का पोटेशियम डाइक्रोमेट यानी कि K2Cr2O7 के सोल्यूशन को रिड्यूस करके ग्रीन कलर में कन्वर्ट कर देगा। और ये ग्रीन किसकी वजह से होगा आपका, reduction of chromium, potassium dichromate का जो क्रोमियम है इनटू क्रोमियम सल्फेट। यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट होता है प्लस सिक्स, ठीक है, और इस जगह पर हो जाएगा इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री। तो रिड्यूसिंग नेचर वाले जो रिएक्शंस है वो आपके इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है, जिसमें मेनली ये दो रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों जो रिएक्शंस हैं आपको डायरेक्ट रिएक्शन के फॉर्म में भी पूछ सकता है या फिर what happens when या गिव रीजन के फॉर्म में भी पूछ सकता है, ठीक है।
और फोर्थ केमिकल प्रॉपर्टी है Sulphur Dioxide की ब्लीचिंग एक्शन। तो SO2 acts as bleaching agent due to the reduction by nascent hydrogen liberated by the moisture present. तो मॉइस्चर के प्रेजेंस में SO2 H2SO4 में कन्वर्ट हो जाता है और नेसेंट हाइड्रोजन रिलीज करता है। ये नेसेंट हाइड्रोजन आपके कलर्ड मटेरियल के साथ जब कंबाइन करता है तो उसको रिडक्शन की वजह से कलरलेस में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि उसको फेड कर देता है, उसको ब्लीच कर देता है। तो ब्लीचिंग एक्शन Sulphur Dioxide का टेम्प्रेरी होता है क्योंकि ये रिडक्शन की वजह से होता है। और जो ब्लीच्ड मटेरियल है, जो कलरलेस मटेरियल है, इसको अगर ऑक्सीडाइज कर दिया जाए तो फिर हमारा ओरिजिनल कलर रीगेन किया जा सकता है, ठीक है। और लास्ट है यूजेस ऑफ Sulphur Dioxide. तो फर्स्ट यूज है in the manufacture of H2SO4, that is sulphuric acid. तो सल्फ्यूरिक एसिड के Preparation में Sulphur Dioxide को यूज़ किया जाता है एज रिएजेंट। नेक्स्ट है as a refrigerant and solvent for dissolving organic and inorganic chemicals. तो Sulphur Dioxide एक रेफ्रिजरेंट की तरह भी यूज़ किया जाता है और बहुत सारे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिकल्स को डिसॉल्व करने के लिए एज अ सॉल्वेंट भी Sulphur Dioxide को यूज़ किया जाता है, ठीक है। थर्ड है एज अ ब्लीचिंग एजेंट। तो एक ब्लीचिंग मटेरियल या ब्लीचिंग एजेंट की तरह भी Sulphur Dioxide को यूज़ किया जाता है। और फोर्थ यूज़ है as an anti chlor for removing excess of chlorine from bleached fabrics. तो ब्लीच्ड फैब्रिक से एक्स्ट्रा क्लोरीन को रिमूव करने के लिए तो एंटी क्लोर की तरह भी Sulphur Dioxide को यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये था आपका oxide form of compound of sulphur, that is Sulphur Dioxide, जिसके मेथड्स ऑफ Preparation, प्रॉपर्टीज़ और यूजेस के बारे में आज हम लोगों ने पढ़ा। और नेक्स्ट क्लास हम लोग सल्फर के ऑक्सो एसिड्स के बारे में पढ़ेंगे और एक इंपॉर्टेंट ऑक्सो एसिड है सल्फ्यूरिक एसिड, जिसका मेथड्स ऑफ Preparation, प्रॉपर्टीज़ और यूजेस के बारे में पढ़ेंगे। Okay, thank you.